हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पर स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में क्या होने वाला है, आज के वीडियो में TrigonometryBsc mathematics honours का जो कि सिलेबस है और इस टॉपिक से आज जो मैं आप लोगों को अभी ट्रिगोनोमेट्री करवा रही हूँ, इस टॉपिक से आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएंगे। ओके, और मैं जो बता रही हूँ उससे हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ जरूर आएगा। मैं जितना भी आप लोगों का कंसेप्ट है ट्रिगोनोमेट्री में, सभी ट्रिगोनोमेट्री के सभी कंसेप्ट को मैं अभी क्लियर करने वाली हूँ आप लोगों को। आप लोगों को इस वीडियो से बहुत कुछ एडवांटेज होने वाला है। अगर आप लोग इस वीडियो को पूरा देखते हैं उसके बाद आप लोगों को पता चलेगा कितना सारा एडवांटेज आप लोगों को इस वीडियो से मिलने वाला है। मैंने आप लोगों का जो लालजी प्रसाद का बुक है, मैं बुक दिखा देती हूँ, जस्ट वेट दो सेकेंड। ट्रिगोनोमेट्री में बता रही हूँ ना आप लोगों को, देखिए ये जो आप लोगों का बुक है जो कि आप लोग सभी ये स्टूडेंट पढ़े होंगे, ये लालजी प्रसाद का बुक है। I think नहीं दिख रहा होगा राइटर का नाम, हाँ अब दिख रहा होगा, लालजी प्रसाद का जो बुक है। ये बुक से जितने भी आप लोगों के कंसेप्ट है, सभी कंसेप्ट से मैं जो भी इम्पोर्टेंट था वो नोट्स बनाई हूँ आप लोगों के लिए और आप लोगों को सभी का सभी कंसेप्ट क्लियर करवाने वाली हूँ। इसके साथ मैं अपने नोट्स से भी कुछ बताऊंगी और खुद से जो नोट्स बनाई हूँ अभी तुरंत बनाई हूँ आप लोगों के लिए, ये भी नोट्स आप लोगों को रिविजन करवाने वाली हूँ। इसके साथ साथ बुक से भी हम लोग कुछ पढ़ाई करेंगे। ट्रिगोनोमेट्री का बहुत सारा कंसेप्ट क्लियर होने वाला है आज, तो आप लोग एक बार सभी को इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जितने भी स्टूडेंट कल एग्जाम देने जाने वाले हैं और या फिर जिनका सेशन दो हज़ार बीस से दो हज़ार तेईस है उन लोगों को भी शेयर कर दीजिए, क्योंकि उन लोगों का भी के लिए भी ये उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना ये आप लोग के लिए है। और सभी लोग टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए। ओके, और मैं एक बात बता दूं, आप लोग कल एग्जाम दे दीजिएगा, उसके बाद जो भी आप लोगों का एग्जाम देने के बाद आप लोगों के पास जो भी क्वेश्चन आएगा उसका पीडीएफ बना के आप जल्द जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी टेलीग्राम चैनल पे भेज दीजिएगा। मुझे पर्सनली भी भेज सकते हैं, अगर पीडीएफ भेजना है तो मुझे पर्सनली भेज सकते हैं, मैसेज नहीं कर सकते हैं लेकिन पीडीएफ भेज सकते हैं। ओके, और जल्दी से जल्दी भेज दीजिएगा ताकि मैं आप लोग के लिए हंड्रेड परसेंट सही आंसर के साथ जल्दी से आप लोग के लिए वीडियो लेके आऊँ। ओके, तो चलिए देखिए क्या है। सबसे पहले हम लोग अब ट्रिगोनोमेट्री स्टार्ट करने जा रहे हैं, फालतू का बात नहीं करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग को ट्रिगोनोमेट्री में पढ़ना है De Moivre's theorem. De Moivre's theorem क्या होता है, देखिए अगर cos theta plus minus i sine theta है और उसका पावर एन है तो ये जो आप लोगों का पावर होता है ना, ये आप लोगों का मल्टीप्लाई हो जाता है। क्या होता है समझ में आया? ये आप लोगों का जो पावर है एन, ये आप लोगों का मल्टीप्लाई हो जाता है यहाँ इसके साथ और इसके साथ भी। I think आप लोगों को नहीं दिखाई दे रहा होगा, रुक जाइए मैं कुछ करती हूँ, मैं नोट्स को गंदा नहीं कर सकती हूँ, जस्ट वेट। तो देखिए ट्रिगोन मतलब कि डिमोइवर्स थ्योरम क्या होता है, ये जो आप लोगों का पावर में एन है वो थीटा के साथ जाके मल्टीप्लाई हो जाता है, यही आप लोगों का डिमोइवर्स थ्योरम होता है। मैक्सिमम स्टूडेंट को डिमोइवर्स थ्योरम अच्छे से पता होगा। आगे जो आप लोगों को जो मैं फार्मूला याद करवाने वाली हूँ ना, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो सभी फार्मूला आप लोगों के एग्जाम में आएगा। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, आप लोगों का बहुत सारा कंसेप्ट रिविजन होगा।
क्या करना है इसमें देखिए cos theta plus i sine theta है तो जो पावर में एन है वो थीटा के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है, यही हम लोग का डी मोइवर्स थ्योरम होता है। और एन जो है हम लोग का एन पॉजिटिव भी ले सकते हैं, निगेटिव भी ले सकते हैं और पॉजिटिव निगेटिव फ्रैक्शन भी ले सकते हैं। ओके, आप लोगों को समझ में आया डी मोइवर्स थ्योरम क्या होता है? देखिए मैं इतना कंसाइज में नोट्स बनाई हूँ, बस एक लाइन में आप लोग का डी मोइवर्स थ्योरम जो कि आधा घंटा का टॉपिक है वो मैं समझा दी। ये हम लोग का डी मोइवर्स थ्योरम का स्टेटमेंट है, ये हम लोग का जो एन है थीटा के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है, एन हम लोग पॉजिटिव निगेटिव और फ्रैक्शन कुछ भी ले सकते हैं। ओके, चलिए इसके बाद देखिए ये आप लोगों का बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है, ये आप लोगों को मैं गेस पेपर के वीडियो सोल्यूशन में, मॉडल पेपर के वीडियो सोल्यूशन में सभी में करवाई हूँ और ये इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैं अभी भी करवा रही हूँ। देखिए क्या है, आप लोग कहीं भी दिखेगा अगर देखिए आप लोग को डी मोइवर्स थ्योरम लगाने के लिए कॉस थीटा और साइन थीटा के फॉर्म में रहेगा तभी तो आप लोग डी मोइवर्स थ्योरम लगा पाइएगा। तो क्या कीजिएगा, देखिए अगर वहाँ पे वन रहेगा तो आप लोग वन की जगह पे cos zero plus i sine zero ले लीजिएगा और उसके बाद आप लोग डी मोइवर्स थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ पे आप लोग को वन दिखेगा वहाँ पे आप लोग को लिखना है cos zero plus i sine zero. जहाँ पे आप लोग को आई दिखेगा वहाँ पे लिखना है cos pi by two plus i sine pi by two. जहाँ आप लोग का माइनस वन दिखेगा वहाँ पे आप देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ ध्यान दीजिए, cos pi plus i sine pi और माइनस आई दिखेगा वहाँ पे लिखना है cos three pi by two plus i sine three pi by two. ये चारों कंडीशन आप लोगों को याद होना चाहिए। और अगर इस चारों के अलावा कुछ नया आ जाता है तो क्या कीजिएगा, अगर कुछ नया आ जाता है तो आप लोग एक्स प्लस आई वाई को r cos theta plus I r sine theta में चेंज करके और कोफिशिएंट इक्वेट कर लीजिएगा और उससे आप लोग आर का वैल्यू भी निकाल सकते हैं और थीटा का वैल्यू भी निकाल सकते हैं। समझ में आया क्या करना है? अगर देखिए वन रहेगा तब तो आप लोग कॉस थीटा साइन थीटा के फॉर्म में लिख लीजिएगा, minus one i minus i, ये चारों रहेगा तो आप लोग तो आसानी से चेंज कर सकते हैं क्योंकि आप लोग को ये इंपॉर्टेंट केस याद है। लेकिन अगर ये ये वन नहीं रह के वन प्लस आई लिख दिया तो आप क्या कीजिएगा, तो आप लोग one plus i x plus i y equal to r cos theta plus I r sine theta लिख लीजिएगा और कोफिशिएंट को इक्वेट करके आप लोग दो दो इक्वेशन बनेगा, दोनों इस, इसको इक्वेशन को स्क्वायर करके ऐड करके आर का वैल्यू निकाल लीजिएगा और दोनों इक्वेशन को डिवाइड करके थीटा का वैल्यू निकाल लीजिएगा। जब आर और थीटा का वैल्यू निकल जाएगा तो आप लोग इस एक्सप्रेशन में लिख सक कर सकते हैं और जब आप लोग इस एक्सप्रेशन में चेंज कर लीजिएगा तब आप लोग आसानी से डी मोइवर्स थ्योरम का यूज कर सकते हैं। आप लोग को ये वीडियो कितना यूजफुल लग रहा है मुझे लाइव चैट में बताते रहिए। उसके बाद देखिए हम लोग का nth root of unity, nth root of unity से आप लोग गेस पेपर में, मॉडल पेपर में सभी में क्वेश्चन था। देखिए क्या होता है, x to the power n equal to one है तो एक्स इक्वल टू वन की पावर एन जो होता है ना, और वन के जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, वन के जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, देखिए थोड़ी देर पहले मैं बताई आप लोगों को, वन की जगह पे लिखेंगे cos zero plus i sine zero. Okay, समझ में आया? तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे cos zero plus i sine zero के पावर एन लिख देंगे। और डी और देखिए एक बात और बता दूं मैं आप लोगों को, जहाँ पे आप लोगों को कॉस जीरो दिखेगा ना, I think नहीं दिख रहा होगा, अच्छा मैं बोल रही हूँ तो सुनिए, पेन से लिखती हूँ लेकिन पेन से लिखने पे गंदा हो जाएगा नोट्स, अच्छा कोई बात नहीं। देखिए आप लोगों को जहाँ कॉस जीरो दिखेगा ना, कॉस जीरो, वहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं कॉस Two n pi plus zero. क्या कीजिएगा समझ में आया? अगर कॉस जीरो दिखेगा ना तो आप लोग वहाँ पे cos two n pi plus zero लिख सकते हैं, दोनों बात बराबर ही होता है। तो cos two n pi plus zero उसी यही कॉस जीरो की जगह पे cos two n pi plus zero और साइन जीरो की जगह पे sine two n pi plus zero, यही यूज करके और डिमोइवर्स थ्योरम लगा के जो पावर एन है वो यहाँ पे मल्टीप्लाई करके हम लोग ये एक्स का एक्सप्रेशन लाए हुए हैं। और एक्स में जो जैसे अगर ये पूछेगा आप लोगों से एनथ रूट ऑफ यूनिटी, ये फार्मूला आप लोग को नहीं याद है तो कोई बात नहीं, आप लोग खुद से बना सकते हैं। एस इक्वल टू वन के एक्स इक्वल टू वन के पावर एन करना है और वन के जगह पे हम लोग को लिख देना है cos zero plus i sine zero और कॉस जीरो के जगह पे cos two n pi plus zero plus i sine two n pi plus zero करके पावर एन है तो वो हम लोग डिमोइवर्स थ्योरम के अकॉर्डिंग वो एन जाके मल्टी, देखिए यहाँ पे आप लोगों को गलत लिखा हुआ है, यहाँ पावर एन नहीं वन बाई एन होगा। ओके, यहाँ पे नोट्स बनाने में मुझसे गलती हो गया था। यहाँ एक्स इक्वल टू वन के पावर वन बाई एन होगा। ओके, और वन बाई जाके हम लोग वन बाई एन जाके थीटा के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है डिमोइवर्स थ्योरम में, जैसा कि हम लोग पढ़ाई किए थे। ओके, तो आप लोग को ये समझ में आ गया। और देखिए एन का वैल्यू आप लोगों को क्या लेना है आप लोगों को पता है, जीरो से लेके एन माइनस वन तक आप लोग एन का वैल्यू सिलेक्ट करेंगे। इस प्रकार से मैं आप लोगों को De Moivre's theorem, important case, nth root of unity सब कुछ बता दी इतना कम देर में। अब देखिए अब हम लोग क्या है, देखिए एक्सपेंशन से भी आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। देखिए क्या है, sine n theta, sine n theta को हम लोग एक्सपेंड कैसे करते हैं, n C one cos n theta into sine sine theta minus n C three cos n minus three sine cube theta. देखिए इसका एक्सपेंशन है, देखिए एक्सपेंशन को याद करने का क्या ट्रिक है, आप लोगों का जो साइन थीटा आएगा ना ये और पहले प्लस आएगा, प्लस आएगा, फिर माइनस आएगा, फिर प्लस आएगा। देखिए पहले प्लस आया, फिर आप लोगों का माइनस आया, फिर आप लोगों का प्लस आया। ओके, और देखिए कॉ देखिए और बाइनोमियल लगाते जाना है। देखिए n C one cos n के power one theta into sine theta. फिर देखिए और टर्म को सिर्फ लेना है, साइन में आप लोग और को लीजिएगा, जैसे वन हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, ऐसे। और कॉस जो है उसमें आप लोग इवन को लीजिएगा, जैसे यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे चार है, वैसे। ये एक्सपेंशन देख लीजिए और अच्छे से याद कर लीजिए। ओके, आप लोगों को sine n theta cos n theta का एक्सपेंशन पता होना चाहिए। और मुझे तो पता है, वीडियो जो भी देख रहे हैं सभी को पता है, बस वो लोग रिवीजन करने आए हैं ताकि उन लोगों के जितने भी कंसेप्ट है ट्रिगोनोमेट्री में सभी एक बार दिमाग में फिर से चलने लगे। ओके, उसके बाद देखिए क्या है, उसके बाद हम लोग का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है। ये दोनों फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम लोग मॉडल पेपर, गेस पेपर में सभी से इस फार्मूला का यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। देखिए क्या है हम लोग का ये x to the power n plus one by x to the power n two cos n theta आता है। अगर प्लस है आप लोगों को तो कॉस आएगा, यहाँ पे माइनस है तो आप लोगों को साइन आएगा और आई के साथ आएगा। ये दोनों फार्मूला याद रखिएगा, आप लोगों से सीधा क्वेश्चन पूछा जाएगा, x to the power n plus x to the power minus n कर दिया जाएगा, one by x to the power n है ना, तो उसको हम लोग लिख सकते हैं x to the power minus n और चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, two cos n theta, two i sine theta और कुछ कुछ दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा क्या होगा, तो आप लोग इसका रिप्लाई कर सकते हैं। ओके, आप लोग के एग्जाम में ट्रिगोनोमेट्री से तो ज़्यादातर आप लोग के फार्मूला ही पूछेगा, आप लोग देख लीजिएगा, एग्जाम दे के आइएगा ना फिर बताइएगा आप लोग। तो चलिए देख लीजिए, ये आप लोग का है और ये भी फार्मूला है, ये दोनों फार्मूला याद कर लीजिए। अगर प्लस है तो आप लोग का टू कॉस एन थीटा आएगा, यही माइनस है तो साइन आएगा, टू आई साइन थीटा आएगा। ओके, और देखिए ये फार्मूला तो आप लोग के लिए कितना इंपॉर्टेंट है मैं बता भी नहीं सकती। लॉगरिथमिक से जितना भी क्वेश्चन आता है ना सभी इसी फार्मूला से हम लोग सॉल्व करते हैं। मैं आप लोग को मॉडल पेपर आप लोगों के सामने सभी का सभी मॉडल पेपर सॉल्व की, पूरा दो सौ चौरासी क्वेश्चन है। उसके साथ ही मैं गेस पेपर गेस पेपर मैं हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं करवा पाई, नाइन्टी परसेंट ही कंप्लीट करवाई, लेकिन मैं आप लोगों को बता सारा के सारा क्वेश्चन कितना डिटेल एक्सप्लेन करके बताई, आप लोगों को पता ही होगा। और ये फार्मूला मैं कितना जगह यूज की, ये फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको याद कर लीजिए। देखिए log of alpha plus iota beta one by two times of log alpha square plus beta square plus i tan inverse beta upon alpha. तो ये फार्मूला आप लोग अच्छे से याद कर लीजिए। दूसरा फार्मूला क्या है आप लोग का, देखिए लॉग ऑफ, देखिए ये और ये दोनों में कुछ अंतर आप लोगों को पता चला होगा। ये आप लोगों का स्मॉल एल है और यहाँ पे कैपिटल एल है, तो आप लोग ज़्यादा टेंशन नहीं लीजिए, बस थीटा जो है ना बीटा बाई अल्फा, इसमें थीटा क्या है बीटा बाई अल्फा, बस आप लोगों को क्या करना है इसमें टू एन पाई को ऐड कर देना है बस, और कुछ नहीं। अगर कैपिटल एल पूछेगा ना तो एग्जाम में ध्यान दे दीजिएगा, आप लोगों से छोटा वाला पूछ रहा है या फिर बड़ा वाला। ये हम लोग का जनरल वैल्यू है, ये हम लोग का जनरल, ये जनरल है, ये प्रिंसिपल वैल्यू है। ओके, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, जनरल वैल्यू पूछ रहा है या फिर प्रिंसिपल वैल्यू पूछ रहा है। ओके, तो आप लोगों को जब बड़ा वाला एल पूछेगा ना तो आप लोगों को थीटा में टू एन पाई प्लस को ऐड कर देना है। मैं इतना फास्ट इसलिए बोल रही हूँ ताकि जल्दी से जल्दी आप लोगों का सभी कंसेप्ट क्लियर करवा पाऊँ। ओके, अगर आप लोगों को फास्ट लग रहा है तो वीडियो में सिस्टम दिया हुआ रहता है, यूट्यूब फंक्शन देता है, आप लोग zero point seven five x के स्पीड पे भी देख सकते हैं। ओके, उसके बाद देखिए ये सब एक्सपेंशन से भी सीधा पूछ सकता है, साइन थीटा का एक्सपेंशन कौन होगा, ये सभी के सभी ये एक दो तीन चार ये सभी ऑप्शन दे देगा और पूछ देगा साइन थीटा का क्या होगा। तो देखिए और बहुत सारे क्वेश्चन भी सॉल्व कीजिएगा ना तो ये एक्सपेंशन का यूज करने को मिल जाएगा। साइन थीटा इक्वल टू होता है theta minus theta cube upon three का फैक्टोरियल। देखिए मैं आप लोगों को सभी कंसेप्ट रिवीजन करवा रही हूँ ताकि आप लोगों से कितना भी हार्ड क्वेश्चन पूछे आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर ले। ये नहीं कोई लिमिटेड दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दिए बस वही याद करके गए और एग्जाम में वो आया ही नहीं। इसके लिए मैं अगर पूरा कंसेप्ट बता दूंगी तो वो पूछेगा कहाँ से, कंसेप्ट में से, कंसेप्ट में से ही तो पूछेगा ना, इसलिए मैं आप लोगों को पूरा कंसेप्ट एकदम कम टाइम में बताना चाहती हूँ। देखिए साइन थीटा इक्वल टू होता है theta minus theta cube upon three का factorial plus theta five divided by five का फैक्टोरियल माइनस थीटा के पावर सेवन अपन सेवन का फैक्टोरियल प्लस डैश। ये साइन थीटा का है, देख लीजिए आप लोग याद भी कर लीजिए। ये कॉस थीटा का है, कॉस थीटा में देखिए हम लोग का इवन वाला आता है। ओके, देखिए कुछ कुछ आप लोग दिमाग में कुछ ट्रिक बना लीजिए। कॉस थीटा में आप लोगों का कॉस थीटा एक इवन फंक्शन है तो ये हम लोग का इवन वाला टर्म आता है, और साइन थीटा एक ऑड फंक्शन है तो हम लोग का जो नीचे में डिवाइड में आता है ना वो आप लोगों का ऑड आता है, और जो हम लोग का क्यूब भी जाता है वो हम लोग का ऑड जाता है, और कॉस तो इवन है तो हम लोग का ये इवन इवन वाला जाएगा। ऐसे करके देखिए मेरा नोट्स गंदा हो रहा है लेकिन फिर भी आप लोग को समझाना है और कुछ जगह पे आप लोग का पॉइंट आउट करवाना है, इसकी वजह से मैं आप लोगों को ऐसे करके बता दे रही हूँ। और टेन थीटा क्या है, देखिए tan theta theta plus theta cube upon three plus two by fifteen theta के पावर फाइव, ये हम लोग का टेन थीटा का एक्सपेंशन है। और देखिए e to the power x का, देखिए आप लोग को अगर ये सब पता नहीं ना रहेगा तो आप लोग कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करने में आप लोग को प्रॉब्लम हो जाएगा। ओके, ये सब पता होना चाहिए और क्लास इलेवन से ही मैक्सिमम स्टूडेंट को पता रहता है ये सब तो, लेकिन मेरा काम है रिविजन करवाना। E to the power x क्या है, one plus x plus x square upon two plus x cube upon three का फैक्टोरियल। तो आप लोग को देखिए मैं आप लोगों को डिमोइवर्स थ्योरम बता दी, एक बार देख लीजिए अच्छे से। डिमोइवर्स थ्योरम कंप्लीट हो गया। इंपॉर्टेंट केस बता दी, nth root of unity बता दी, एक्स इक्वल टू ये है, एन का value zero to n minus one ले लेना है। Expansion sine n theta cos n theta tan n theta का एक्सपेंशन क्या होगा, एक्सपेंशन बता दी। ये दोनों फार्मूला जिससे सवाल बहुत आते हैं ये बता दी। ये फार्मूला से तो आप लोग के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा, एक, एक ना एक, एक ना एक क्वेश्चन जरूर आएगा जिसमें आप लोग इस फार्मूला का यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा। और ये आप लोग का क्या है साइन थीटा, ये, ये सब आप लोग को पता नहीं रहेगा तो आप लोग मैक्सिमम क्वेश्चन को तो स्टार्ट भी नहीं कर पाइएगा। और देखिए ये सब फार्मूला तो कितना इंपॉर्टेंट है मैं बता भी नहीं सकती। ये क्या है, कॉस थीटा क्या है, कॉस देखिए थीटा में अगर कॉस है तो प्लस आएगा, साइन है तो माइनस आएगा। आप लोग दिमाग में थोड़ा सा बैठा लीजिए, ओके, अभी से ही बैठा लीजिए। अगर कॉस है तो बीच में प्लस आएगा, साइन थीटा है तो माइनस आएगा। देखिए यहाँ भी देखिए एक चीज़ को गौर से देखिए, आप लोग थोड़ा सा पढ़ाई करते हैं ना तो थोड़ा कुछ कुछ अच्छे से देखिएगा ना तो आप लोगों को कुछ कुछ मिलेगा। देखिए यहाँ माइनस है तो साइन आया, प्लस है तो कॉस आया। उसी प्रकार देखिए यहाँ पे आप लोगों को प्लस है तो कॉस आया, माइनस है तो साइन आया। तो आप लोगों को कुछ पता चल रहा है मैं क्या बताना चाह रही हूँ? अगर प्लस है तो कॉस आया, माइनस है तो देखिए मैं इसी, इसी टाइप से करके अब मैं ज़्यादा दिन तक सभी कुछ, सभी कुछ को याद रखती हूँ, ऐसी कि, किसी को याद नहीं हो जाता है, कुछ कुछ ट्रिक बनाना होता है। तो देखिए cos theta equal to e to the power i theta plus e to the power minus i theta divided by two, और साइन थीटा क्या होता है, e to the power i theta minus e to the power minus i theta divided by two. और हम लोग का क्या है, देखिए अगर e to the power x equal to a है तो हम लोग का ए जो होता है ना वो होता है e to the power x plus i two pi n, और लॉग ए जो होता है ये हम लोग का होता है x plus two n pi i. तो ये सभी आप लोगों को पता होना चाहिए। इस नोट्स में एक एक वर्ड जो लिखा हुआ है ना वो आप लोगों के लिए क्या बताया बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इस प्रकार मैं आप लोगों को एक पेज का रिवीजन करवा दी। ये एक पेज का जो मैं आप लोगों को रिवीजन करवाई आप लोगों को कैसा लगा मुझे लाइव चैट में बताते रहिएगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो मैं और वीडियो डालूंगी, नहीं तो मैं नहीं डालूंगी, मुझे बताते रहिएगा। फर्स्ट वीडियो तो बहुत स्टूडेंट देखे, उन लोगों को अच्छा भी लगा, शायद सेकेंड वीडियो में उतना अच्छा नहीं बना पाई, लेकिन थर्ड वीडियो में कोशिश कर रही हूँ आप लोग के लिए बहुत अच्छा वीडियो बनाऊँ। देखिए ट्रिगोनोमेट्री का मैं, मैं मतलब कि अभी ट्वेंटी परसेंट कंसेप्ट को कवर करवा दी हुई हूँ, अब आगे देखते हैं। चलिए अब हम लोग आगे का इंपॉर्टेंट फार्मूला देखते हैं। देखिए ये फार्मूला हम लोग का है sine hyperbolic z equal to e to the power z minus e to the power minus z divided by two.
और क्या हम लोग का cos hyperbolic z equal to e to the power z plus e to the power minus z divided by two. ये दोनों फार्मूला भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस दोनों फार्मूला की मदद से भी आप लोग एग्जाम में बहुत सारा क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा। देखिए आप लोग फिर से रियलाइज कीजिए, देखिए यहाँ पे साइन है तो माइनस आया, कॉस है तो प्लस आया। पिछले भी, पीछे भी आप लोग को मैं कितना बार दिखाई हूँ, जब भी साइन था तो माइनस आ रहा था और कॉस है तो प्लस आ रहा है। तो ये सब आप लोग अपने दिमाग में बनाए हुए रखिएगा ना, तो आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा होगा। देखिए आगे क्या है, ये हम लोग का देखिए क्या फॉर्मूला है। अगर और टेन का निकालना है तो दोनों का डिवाइड करके टेन निकाल लीजिए। और साइन तो पता चल गया, कॉसेक पता है तो इसका रिवर्स कर दीजिए, सेक कह रहा है तो इसका रिवर्स कर दीजिए, कॉट कह रहा है तो इसका रिवर्स कर दीजिए, और टेन निकालना है तो दोनों का डिवाइड करके निकाल लीजिए। अगर ये दोनों पता रहता है आप लोग को तो आप लोग छः आइडेंटिटीज का आसानी से निकाल सकते हैं। देखिए उसके बाद क्या है, साइन हाइपरबोलिक एक्स क्या होता है। साइन हाइपरबोलिक एक्स होता है हम लोग का minus i times of sine i x. ये सभी आप लोग के तो मॉडल पेपर में मैं कितना सारा क्वेश्चन देखी हूँ जिसमें सिर्फ ये दिया हुआ था और पूछा जा रहा था क्या होगा और चार ऑप्शन दे दिया था। तो देखिए अगर आप लोग को ये फॉर्मूला पता होगा तो आप लोग सोचिए कि आप दो एक क्वेश्चन सही कर लीजिएगा तो दो नंबर दो नंबर आ जाएंगे और आप लोग को सिर्फ पचास क्वेश्चन ही सही करने हैं, इसका भी ध्यान रखिएगा, पचास क्वेश्चन ही बनाइएगा और सही बनाइएगा। और सबसे पहले कल जैसे ही एग्जाम खत्म होगा आप लोग जल्दी से मुझे पीडीएफ बना के क्वेश्चन का सेंड कीजिएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए हंड्रेड परसेंट सही आंसर के साथ जल्दी से जल्दी आप लोगों के लिए वीडियो ला सकूँ। ओके, देखिए साइन हाइपरबोलिक एक्स क्या है, minus i times of sine i x, और कॉस हाइपरबोलिक एक्स क्या होता है, कॉस आई एक्स, और टेन हाइपरबोलिक एक्स क्या होता है, minus i tan i x. समझ में आया? ये समझना क्या, ये आप लोग को फार्मूला है जो कि आप लोगों को किसी भी कंडीशन में याद रहना चाहिए, मतलब रहना चाहिए, आप लोगों को नहीं भूलना है। ओके, उसके बाद देखिए क्या है आप लोगों का, कॉस ऑफ हाइपरबोलिक का square minus sine of hyperbolic का स्क्वायर इक्वल टू वन। जैसे आप लोग क्लास टेंथ में ट्रिगोनोमेट्री पढ़े थे तो आप लोगों को sine square theta plus cos square theta एकदम याद रहता था, जब भी कोई पूछता था बता देते थे तुरंत से। उसी तरीके से आप लोगों को ये सभी फार्मूला पता होना चाहिए। क्या है, कॉस ऑफ हाइपरबोलिक का square minus sine of hyperbolic का square equal to one, sec of hyperbolic का square plus tan of hyperbolic का square equal to one, cot of hyperbolic का square x minus cosec hyperbolic का square x equal to one. आप लोग पहले पढ़े होंगे तो आप लोग sine square x plus cos square x पढ़े थे, लेकिन हाइपरबोलिक में ये माइनस आ जाता है, और यहाँ और यहाँ पे sec square minus tan square पढ़े थे तो हाइपरबोलिक में यहाँ पे प्लस आ जाता है। ध्यान रखिएगा, आप लोग पहले वाला ही कंसेप्ट नहीं कोशिश कीजिएगा इसमें भी बनाने का, इसमें हाइपरबोलिक का आ, आ जाने की वजह से यहाँ sine square theta plus cos square theta नहीं होता है, यहाँ पे होता है हम लोगों का कॉस ऑफ हाइपरबोलिक का square x plus sine of hyperbolic का स्क्वायर एक्स, सॉरी माइनस होता है, माइनस होता है। ओके, तो चलिए मैं आप लोग को बता दिए। उसके बाद देखिए ये भी फार्मूला हम लोगों के लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आप लोग क्लास टेन एलेवेंथ में जो ट्रिगोनोमेट्री पढ़े थे तो sine A sine A minus B, sine A plus B, ये सब फार्मूला याद किए होंगे और ज़रूर याद किए होंगे। उसी तरीके से आप लोग का ये फार्मूला है sine of hyperbolic x minus y equal to sine of hyperbolic x. देखिए वीडियो को पूरा देखिए, आप लोग के लिए बहुत ही फायदा होने वाला है। Sine of hyperbolic x into cos of hyperbolic y minus, देखिए यहाँ पे मेरे पास स्पेस कम था, जैसे इसकी वजह से मैं ऐसे लिखी हूँ, sine of hyperbolic x into cos of hyperbolic y minus cos of hyperbolic x into sine of hyperbolic y. Okay, याद याद हो गया। Sine of hyperbolic of x minus y का फॉर्मूला क्या होगा? देखिए मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कुछ। अगर आप लोगों को साइन वाला टर्म पूछेगा ना, sine of A minus B या फिर sine of A plus B, तो आप लोगों का क्या होगा? देखिए साइन और कॉस दोनों आएगा, साइन और कॉस दोनों आएगा। यही अगर कॉस पूछ दिया तो दोनों कॉस ही आएगा, नहीं तो दोनों साइन ही आएगा। कुछ समझ में आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रही हूँ? देखिए कॉस का पूछेगा ना तो फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म दोनों के दोनों कॉस ही है और इसमें दोनों के दोनों साइन ही है। ये नहीं है कि से एक कॉस है एक साइन है, लेकिन साइन जो होता है ना साइन में वो हम लोग का दोनों मिला जुला होता है। साइन देखिए कॉस बहुत ही पूरा ट्रिगोनोमेट्री में आप लोगों का अथी झगड़ा करवा देता है। देखिए बाकी सब में माइनस, जैसे साइन ऑफ माइनस थीटा रहता है तो साइन में बाहर निकल जाता है, टेन में भी बाहर निकल जाता है माइनस, लेकिन कॉस जो है वो खुद खा जाता है, उसमें बाहर निकलता ही नहीं है। आप लोग को भी पता होगा cos of minus theta cos theta होता है, तो कॉस है ना हर जगह कुछ ना कुछ गड़बड़ करता ही रहता है, तो उसका आप लोग ध्यान रखिएगा। ओके, तो sine of hyperbolic x minus y क्या होता है? Sine of hyperbolic x into cos of hyperbolic y minus cos of hyperbolic x into sine of hyperbolic y. उसके बाद क्या है? Cos of hyperbolic x plus minus y क्या होता है? Cos of hyperbolic x into cos of hyperbolic y plus minus sine of hyperbolic x into sine of hyperbolic y. चलिए हो गया। उसके बाद क्या आप लोग देखिए tan of hyperbolic x plus minus y का क्या फॉर्मूला होता है? Tan of hyperbolic x plus minus, देखिए आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और याद कर लीजिए, या फिर मैं बोल रही हूँ तो सुन के याद करने की कोशिश कीजिए। Tan of hyperbolic x plus minus y क्या होता है? Tan of hyperbolic x plus minus tan of hyperbolic y divided by one minus tan of hyperbolic x into tan of hyperbolic y. उसी तरीके से कॉट का है, cot of hyperbolic x into cot of hyperbolic y plus minus one divided by cot of hyperbolic x plus minus cot of hyperbolic y. यहाँ भी प्लस माइनस था हम लोगों का, ओके, और यहाँ पे हम लोग का माइनस और प्लस हो जाएगा। समझ में आ गया आप लोगों को ये सभी फार्मूला? फार्मूला समझना क्या है अभी तो फिलहाल याद कर लीजिए। अभी ये नहीं मैं पूरा ट्रिगोनोमेट्री आप लोगों का लगभग पंद्रह सोलह घंटे का पढ़ाऊंगी तो कंप्लीट होगा। अगर सभी जितना बता रही हूँ सभी का प्रूफ बताऊंगी तो ऐसा नहीं किसी प्रूफ नहीं पढ़ना है। अगर सब्जेक्टिव एग्जाम रहता है तो मैं मैं अभी आप लोग को प्रूफ बताती रहती, लेकिन ऑब्जेक्टिव है इसलिए ऐसे बता रही हूँ। ये छः फार्मूला आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किसी भी कीमत पर आप लोग को अभी ऐसे अभी याद कर लेना है, चाहे जैसे भी याद कीजिए। आप लोग का एग्जाम है कल, तो आप लोग अभी याद कर लीजिए। देखिए साइन ऑफ आई थीटा क्या होता है? I sine of hyperbolic theta. Cos of i theta क्या होता है? कॉस ऑफ, देखिए मैं आप बताया बताई थी ना आप लोगों को, कॉस हमेशा कुछ ना कुछ झमेला करता ही है। Sine i sine i theta है, इसको हाइपरबोलिक में चेंज करना है तो आई को सीधा बाहर निकाल लीजिए, टेन में भी आई को सीधा बाहर निकाल लीजिए, लेकिन कॉस नहीं मानेगा। कॉस बोलेगा नहीं आई को मैं बाहर क्यों निकालूं, हाइपरबोलिक में चेंज करना है तो ठीक है कर लो, लेकिन मैं आई को बाहर नहीं निकालूंगा। उसी तरीके से देखिए तो हम लोग का क्या कॉस आई थीटा का कॉस ऑफ हाइपरबोलिक थीटा, अगर कोई भी बोलेगा आई थीटा को हाइपरबोलिक थीटा में चेंज करने के लिए तो साइन में आई बाहर निकाल लीजिएगा और हाइपरबोलिक थीटा में चेंज कर दीजिएगा। टेन में भी उसी तरीके से आई को बाहर निकाल लीजिएगा और थीटा को ये आई थीटा को हाइपरबोलिक थीटा में चेंज कर दीजिएगा, लेकिन कॉस के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, वो आई को बाहर नहीं निकालता है। इस तरीके से मैं आप लोग को ये सभी फार्मूला अगर चाहते हैं आप लोग तो एक बार देखिए, अगर इस आप लोगों के स्क्रीन में आ रहा है तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्या हम लोग का, ये जो cos of hyperbolic square theta minus sine of hyperbolic theta, cos of hyperbolic का square theta minus sine of hyperbolic का स्क्वायर का थीटा इक्वल टू वन जो होता है, इससे आप लोग इतना सारा रिजल्ट पता कर सकते हैं। ओके, जैसे आप लोग cos square theta minus sine square theta equal to one पढ़े थे क्लास एलेवेंथ में, तो two cos square theta minus one, two cos square theta minus one भी हो जाता था, one minus two sine square theta भी हो जाता था, याद है। उसी प्रकार से कॉस ऑफ हाइपरबोलिक का स्क्वायर थीटा, देखिए ये सभी फार्मूला आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन बनाइएगा तो उसमें यूज करने के लिए आएगा, तो ध्यान रखिएगा। Cos of hyperbolic two theta का फार्मूला हो जाएगा two of cos square hyperbolic square theta minus one, और cos of hyperbolic two theta का साइन के टर्म में क्या हो जाएगा, one plus two sine square sine hyperbolic square का थीटा, साइन हाइपरबोलिक स्क्वायर का थीटा, और कॉस हाइपरबोलिक टू थीटा का एक और फॉर्मूला होगा कॉस ऑफ हाइपर। देखिए ये क्वेश्चन भी आप लोग के एग्जाम में पूछा हुआ है, एग्जाम में पूछा हुआ है, ऑब्जेक्टिव तो पूछा ही नहीं, मतलब मॉडल पेपर में या फिर गेस पेपर में मैं देखी हूँ, दोनों में से कि कहीं ना कहीं था ये, तो ध्यान रखिएगा। Cos of hyperbolic two two theta equal to cos of hyperbolic का square plus sine of hyperbolic का स्क्वायर थीटा होता है, और टेन के फॉर्म में ये होता है। आप लोग cos of hyperbolic two theta को कॉस के फॉर्म में, साइन के फॉर्म में, कॉस और साइन दोनों के फॉर्म में और टेन के फॉर्म में ऐसे चेंज कर सकते हैं। ओके, देखिए अब क्या हम लोग का sine of hyperbolic two theta, तो sine of hyperbolic two theta का फॉर्मूला होता है two of sine hyperbolic two theta into cos of hyperbolic theta, और इसको टेन में चेंज करने के लिए कोई बोलेगा तो two of tan of hyperbolic theta divided by one minus tan square theta, और tan two tan two theta का क्या होता है, two tan hyperbolic theta divided by one plus tan square theta. और देखिए क्या है, cos of hyperbolic theta plus minus sine hyperbolic theta को हम लोग लिख सकते हैं e to the power plus minus theta. Okay, ये आप लोगों का जो यूलर्स थ्योरम पढ़े थे ना आप लोग, cos of hyperbolic theta plus minus, नहीं ये तो हम लोग का दूसरा है, cos of hyperbolic theta plus minus sine of hyperbolic theta equal to होता है e to the power plus minus theta. और देखिए ये क्या हम लोग का cos of hyperbolic theta plus minus sine of hyperbolic theta के पावर एन, तो हम लोग का क्या होता है, ये जो एन होता है ना वो थीटा के साथ जाकर मल्टीप्लाई हो जाता है और कुछ नहीं होता है। एन जो होता है वो आप लोगों को थीटा के साथ जाकर मल्टीप्लाई हो जाता है। ओके, ये सभी फार्मूला आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैं इसका नोट्स बना के आप लोग को याद करवा रही हूँ, ना कि ऐसे ही मैं बिना मतलब में आप लोग को बता रही हूँ। ओके, तो आप लोग वीडियो को अच्छे से देखिए। देखिए क्या है हम लोगों का टू अगर आप लोगों को कोई भी मल्टीप्लिकेशन रहेगा और आप लोगों को क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो उसमें प्लस मिलाना बहुत ही ज़रूरी हो जाएगा। तो आप लोग क्या कीजिएगा, तो आप लोग इस फार्मूला की मदद मदद से मल्टीप्लाई को प्लस माइनस में चेंज कर सकते हैं। अगर ये फार्मूला आप लोग को पता होगा तो आप लोग उसको प्लस माइनस में चेंज कर सकते हैं। तो देख लीजिए, two of sine of hyperbolic A into cos of hyperbolic B equal to होगा साइन ऑफ हाइपर, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए, sine of hyperbolic A plus B plus sine of A minus B. और क्या है, two of cos hyperbolic A into sine of sine of hyperbolic B equal to sine of, देखिए मैं इसमें फिर से बताना चाहती हूँ कुछ, नहीं क्या बताऊँ, रहने दो, रहने दीजिए। देखिए आप लोग का बस ये फार्मूला है, फार्मूला याद कर लीजिए, इसको मैं इसको पढ़ के बताऊंगी, इसका कोई मतलब नहीं है, आप लोग इसको याद कर लीजिए। ये चारों फार्मूला आप लोगों को वैसे याद रहना चाहिए जैसे क्लास एलेवेंथ के ट्रिगो में two sine into cos B, two cos A into sine B, two cos A into cos B, two sine into sine B, जितने अच्छे से आप लोग रटे थे वैसे इसको भी रटना होना चाहिए, रटा होना चाहिए। लेकिन उसमें हम लोग का सिंपल था और इसमें बस वो हाइपरबोलिक वाला आ गया हुआ है। ओके, तो चलिए इस तरीके से मैं आप लोगों को कितना सारा फार्मूला बता दी, अभी और कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वो ध्यान दीजिए। चलिए आगे देखते हैं। देखिए इसके बाद हम लोग का क्या फार्मूला है, वहाँ पहले मैं बताई आप लोगों को, थोड़ा देर पहले बताई, देख लीजिए क्या बताई। मल्टीप्लाई से प्लस माइनस में चेंज करना होगा तो ये चारों फार्मूला का यूज करेंगे। यही आप लोगों को अगर प्लस माइनस से आप लोग को मल्टीप्लाई में चेंज करना होगा तो आप लोग को ये फार्मूला यूज करना है। ये चारों फार्मूला को स्क्रीनशॉट लीजिए और अच्छे से याद कर लीजिए। मैं आप लोगों को पढ़ के बताऊंगी। Sine of hyperbolic C plus sine of hyperbolic D equal to two of sine hyperbolic C plus D by two into cos of hyperbolic C minus D by two. इससे आप लोगों का कोई भी फायदा नहीं होने वाला है। आप लोगों को याद खुद करना है, आप लोगों को एग्जाम देने खुद जाना है। मैं आप लोगों के साथ एग्जाम देने नहीं जा रही हूँ। ओके, तो आप लोग इसको याद कर लीजिए। देखिए आगे क्या है। साइन ऑफ हाइपरबोलिक एक्स का देखिए ये ध्यान रखिएगा आप लोग। यहाँ पे देखिए साइन एक्स है ना, तो आप लोग साइन एक्स का जो मैं आप लोग को थोड़ा देर पहले याद करवाई हूँ उसका था हम लोग का x minus x cube upon three plus x to the power five. यहाँ अल्टरनेट चल रहा था पहले प्लस माइनस प्लस माइनस करके, लेकिन जैसे ही आप लोग हाइपरबोलिक दिखेगा ना तो थोड़ा अलर्ट हो जाइएगा क्योंकि इसमें सभी में प्लस ही होने वाला है। ओके, और वो क्वेश्चन पूछे उसका चांस तो कम है, लेकिन हाइपरबोलिक लगा के क्वेश्चन पूछ दे और आप लोग कंफ्यूज करने के लिए प्लस माइनस का अल्टरनेट करके ऑप्शन दे दे, इसका चांसेस मुझे लग रहा है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा। ओके, हाइपरबोलिक एक्स पूछेगा तो थोड़ा अलर्ट हो जाइएगा, देख लीजिएगा सभी में प्लस है या नहीं, और ऑड ऑड नंबर के साथ आगे बढ़ना चाहिए। Okay, cos of hyperbolic x में भी हाइपरबोलिक आ गया तो हम लोग का कोई प्लस माइनस का अल्टरनेट नहीं चलेगा, सभी के सभी प्लस चलेंगे। देखिए नो अल्टरनेट प्लस माइनस, और यहाँ अल्टरनेट नहीं चलता है प्लस माइनस का, सभी का सभी प्लस होता है। साइन में ऑड के साथ सभी प्लस होगा और कॉस में इवन के साथ सभी प्लस होगा। समझ में आ रहा है आप लोग को? ये वीडियो मैं जितना मेहनत से बना रही हूँ ना, बता आप लोग को पता चल ही रहा होगा कितना मेहनत से इस वीडियो को बनाया जा रहा होगा। देखिए उसके बाद ये तीनों फार्मूला आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या है, sine of hyperbolic three theta equal to three sine of hyperbolic theta plus four sine of hyperbolic cube theta और cos of hyperbolic three theta four cos of hyperbolic cube theta minus three cos of hyperbolic theta. और क्या है, tan of hyperbolic three theta equal to three tan hyperbolic theta plus tan hyperbolic cube theta divided by one plus three tan square theta.
इसके बाद देखिए आप लोग का यूलर्स फार्मूला क्या है। देखिए Euler's formula e to the power I z equal to cos z plus i sine z, और एक होता है e to the power minus I z, तो आप लोग को यहाँ पे माइनस आ जाता है। ये आप लोग को याद आ रहा होगा, मैं यूलर्स यूलर्स फार्मूला का यूज करके आप लोगों के मॉडल पेपर, गेस पेपर के कितने सारे क्वेश्चनों को मैं सॉल्व की थी। देखिए उसके बाद क्या फार्मूला है हम लोग का, cos of z equal to e to the power I z plus e to the power minus I z divide by two. आप लोग फिर से एक बार गौर कीजिए, देखिए कॉस आया तो प्लस आया, साइन आया तो माइनस आया, लेकिन देखिएगा इसमें आप लोग का एक आई जो है ना वो एक्स्ट्रा आ गया है। पहले जो मैं बताई थी उसमें आई नहीं आया था। तो जब आप लोग का कॉस जेड सीधा पूछेगा ना तो आप लोग ध्यान रखिएगा, और साइन जेड सीधा सीधा पूछेगा तो अगर तो हम लोग का उसमें आई आ जाता है, लेकिन पहले जो मैं बताई थी उसमें आई नहीं आता था, सिंपल था। ओके, तो आप लोग इस फार्मूला को थोड़ा सा गौर से ध्यान दे दीजिए। उसके बाद देखिए, उसके बाद आप लोग कुछ सर्कुलर फंक्शन के बारे में जान लीजिए। साइन ऑफ जेड जो होता है ना वो बराबर होता है sine of z plus two n pi के, और कॉस जेड जो होता है ना वो हम लोग का बराबर होता है cos of z plus two n pi के, और टेन जेड जो होता है ना वो हम लोग का tan z plus n pi के बराबर होता है। मतलब आप लोग का साइन का पीरियड टू पाई, कॉस का पीरियड टू पाई, लेकिन टेन का पीरियड पाई होता है। ओके, ध्यान रखिएगा, इसमें टू एन की है, इसमें टू एन की है और इसमें एन की है। ओके, तो चलिए इस प्रकार से मैं आप लोगों को सर्कुलर फंक्शन भी बता दी। ओके, बहुत सारा फार्मूला मैं बता चुकी हूँ अभी तक, अभी और भी कुछ बताना है, देखिए आगे क्या है। चलिए ये हो गया हम लोग का। अब हम लोग देखिए कुछ और है हम लोग का। अब हम लोग देखिए इस फार्मूला से आप लोग के मॉडल पेपर में क्वेश्चन था और कोई एक स्टूडेंट थी जो सुप्रिया गुप्ता नाम था और मुझसे पूछी भी थी, उन लोग उसको उनको ये समझ में नहीं आ रहा था। तो देखिए आप ध्यान दीजिए, आप लोग आप लोगों को क्या करना था, उसमें शायद ये पूछा जा रहा था sine inverse. Okay, sine sine आप लोग को याद होगा, आप लोग के एग्जाम मॉडल पेपर में sine of hyperbolic three by four करके कुछ ऐसे करके था, मुझे उतना अच्छे से याद नहीं है, बट ऐसे करके जो था जिसमें हम लोग इन्वर्स का फॉर्मूला लगा के ही मैं उस क्वेश्चन को सॉल्व की थी, आप लोग को बताई थी, इन्वर्स का फॉर्मूला लगा के यूज कर बना लीजिएगा। ओके, तो देखिए क्या है, ये फार्मूला आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ में इसका जनरल फार्मूला से भी आप लोगों के मॉडल पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन थे, तो आप लोग इसको ध्यान दीजिए। Sine of hyperbolic inverse z का हम लोग का होगा log of z plus root under omega square plus one, और कॉस स्क्वायर का देखिए साइन में यहाँ पे प्लस आया है, कॉस यहाँ कॉस में यहाँ माइनस आया है। पहला जगह है ऐसा जो आप लोगों को चेंज हुआ है, बाकी सभी जगह में आप लोगों का साइन में माइनस आता था और कॉस में प्लस, लेकिन ये जो इन्वर्स वाला में है ना, तो देखिए इसका ये है ही इन्वर्स और हो भी गया इन्वर्स। देखिए साइन में यहाँ प्लस आ गया और कॉस में यहाँ माइनस आ गया। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये फार्मूला साइन का होता है, यहाँ पे साइन का प्लस हो जाता है और कॉस का माइनस हो जाता है, और टेन का एक टेन का फॉर्मूला होता है। इस फार्मूला से आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, देख लीजिएगा आप लोग टेन ऑफ हाइपर, क्योंकि ऑब्जेक्टिव पूछना है ना, सौ क्वेश्चन पूछना है, कहाँ से क्वेश्चन बोलाएंगे, यही सब छोटा छोटा क्वेश्चन को बना देंगे, पचास क्वेश्चन ईजी दे देंगे, तीस क्वेश्चन हार्ड दे देंगे और बीस बीस क्वेश्चन मॉडरेट लेवल के दे देंगे। ओके, देखिए, और आप लोगों को तो पचास क्वेश्चन ही बनाना है तो ईजी ईजी खोज के बना लीजिएगा, okay. Tan of hyperbolic inverse omega का one by two log of one plus omega divide by one minus omega. और देखिए आप लोग साइन इनवर्स का जनरल फार्मूला ये होता है, आप लोग के मॉडल पेपर में ही पूछा गया था इसका जनरल फार्मूला क्या होता है, तो मैं बताई थी आप लोग को माइनस वन टाइप का कुछ रहेगा तो साइन में आ जाएगा, कॉस में टू एन पाई करके आ जाएगा और टेन में एन पाई करके आएगा। बता, याद रहा, याद आ रहा है आप लोग को जो मैं आप लोग को ट्रिक बताई थी? याद कीजिए, जब साइन था तो उसमें माइनस वन के पावर समथिंग आ रहा था, कॉस था तो टू एन पाई और टेन था तो एन पाई। इस प्रकार मैं आप लोग को ये सभी फार्मूला, ये छः वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं जो एक एक वर्ड बोल रही हूँ ना और एक एक लाइन जो इसमें लिखा हुआ है ना, सभी आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऐसी ही कोई एक वर्ड इसमें नहीं लिखा गया हुआ है, ओके। देखिए क्या आप लोगों का साइन ऑफ, एक तो इस टाइप में फार्मूला है लॉग ऑफ करके और एक तो है आयोटा के फॉर्म में। तो आयोटा के फॉर्म में क्या होता है, ये क्वेश्चन आप लोग के मॉडल पेपर में था। साइन ऑफ हाइपरबोलिक का omega equal to minus i sine of sine inverse i omega और कॉस ऑफ हाइपरबोलिक का इनवर्स ओमेगा का होगा minus i cos inverse omega और टेन ऑफ हाइपरबोलिक का इनवर्स का ओमेगा होगा minus i tan inverse i omega. तो आप लोग इस सभी को याद रखिएगा, आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा होगा। इस प्रकार से मैं आप लोगों को बहुत कुछ बता दी हुई हूँ। अब हम लोग ग्रिगोरी सीरीज पे देखेंगे। मैं अभी तक आप लोगों को जितना भी कंसेप्ट बताई, आप लोगों का सभी कंसेप्ट क्या पहले से पता था? अगर पहले से पता था तो क्या आप लोगों को रिवीजन हो गया? कैसा लगा अभी तक का वीडियो मुझे लाइव चैट में बता दीजिए। दो मिनट का वेट करती हूँ। तो चलिए अब हम लोग ग्रिगोरी सीरीज पे देखेंगे। मैं लगभग आप लोगों को सभी फार्मूला बता ही दी हूँ, कुछ छूटा तो नहीं ना? I think नहीं छूटा होगा। देखिए क्या हम लोग आप ग्रिगोरी सीरीज देखिए। ग्रिगोरी सीरीज क्या होता है हम लोग का tan inverse x equal to x minus x cube upon three plus x to the power five plus infinity. और जो हम लोग का एक्स होता है ना वो हम लोग का माइनस वन से वन होता है। लिमिटेशन का भी सवाल पूछा जाता है तो आप लोग ध्यान रखिएगा। आप लोग के मॉडल में पूछा ही गया था कितना सारा क्वेश्चन। और थीटा क्या होता है आप लोग का tan theta minus tan cube theta tan cube. ये बहुत ही बड़ा चैप्टर है और मैं आप लोगों को लगभग सौ मिनट में कोशिश करूंगी आप लोगों को पूरा कंप्लीट करवाने का। देखिए tan theta minus tan cube theta upon three plus tan to the power five theta divide by five plus infinity तक। जहाँ पे हम लोग का देखिए ये थीटा का जो वैल्यू है ना, ये भी पूछता है कहाँ से कहाँ उसका थीटा बिलोंग कर रहा है। देखिए और ये भी ये क्वेश्चन आप लोग के मॉडल पेपर में ही पूछा गया था। ग्रिगोरी सीरीज जो होता है ना आप लोग को वो कन्वर्जेंट होता है। कन्वर्जेंट कब होता है? जब टेन थीटा जो है आप लोग का है वो टेन थीटा का मॉड लेस देन और इक्वल टू वन के होता है। मतलब हम लोगों का देखिए ये जो आप लोगों का है ना इसको अच्छे से याद कर लीजिए और भूलिएगा नहीं, इस पर भी आप लोग के क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में, जिसमें थीटा का पूछेगा कहाँ से कहाँ वैल्यू लाई करता है। तो n pi minus pi by four से n pi plus pi by four तक हम लोगों का ग्रिगोरी सीरीज का जो वैल्यू होता है ना वो लाई करता है। और देखिए आप लोग के गेस पेपर में मैंने देखी थी ये यूलर्स थ्योरम और मैकिन्स थ्योरम और रदरफोर्ड सीरीज करके कुछ था। तो आप लोग देख लीजिए यूलर्स थ्योरम जो होता है वो tan of pi by four equal to ये होता है और मैकिन सीरीज जो होता है two tan inverse one by five करके कुछ होता है और रदरफोर्ड सीरीज जो होता है आप लोग का tan inverse one by two thirty thirty nine करके ये कुछ होता है। देख लीजिए आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं अगर चाहे तो। मैं आप लोगों के गेस्ट पेपर में इस टाइप का क्वेश्चन देखी थी और आप लोग जो बुक फॉलो करते हैं ना लालजी प्रसाद उसमें भी देखी थी, तो मैं सोची थी कहीं इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन पूछ दिया जाए, तो मैं आप लोगों को ये तीनों बता दी। ओके, अब क्या देखिए, अब ये भी आप लोग याद रखिएगा तो आप लोग के लिए अच्छा होगा। Cos theta minus one by three cos three theta plus, ऐसे मुझे लगता है मेरा वीडियो जो भी देख रहे हैं उन सभी को ये सभी का सभी कंसेप्ट पता है, बस वो लोग रिवीजन के पर्पज से ही इस वीडियो को देख रहे हैं। Okay, cos theta minus one by three cos three theta plus one by five cos five theta equal to pi by four. और साइन थीटा क्या है, sine theta minus one by three sine theta plus one by five sine theta. अगर मैं ग्रिगोरी सीरीज का प्रूफ करती ना तो आप लोग को ये पता चलता है कहाँ से आया। ओके, तो आप लोग को तो अभी तो फिलहाल इसको याद ही करना है। One by two log of tan pi by four plus theta by two. चलिए उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूला क्या है हम लोग का, two of sine of beta into sine of alpha plus k beta equal to हम लोग का फार्मूला होता है cos of alpha plus two k minus one divided by two into beta minus this. ये आप लोग देखिए ये दोनों फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, और ये दोनों फार्मूला यहाँ तक कि आप लोगों के मॉडल पेपर में भी पूछा गया था, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट को कन्फ्यूजन था। तो मैं बता दूं ये दोनों आप लोग का फार्मूला है जो कि आप लोग को याद होना चाहिए। कोसेक थीटा का फार्मूला होता है cot theta by two minus cot theta. Cosec theta का फार्मूला क्या होता है cot theta by two minus cot theta. और टेन थीटा का फार्मूला होता है cot theta minus two cot theta. Okay, ये सभी फार्मूला का आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार। ओके, और सभी फार्मूला को अच्छे से याद कर लीजिए। ये भी फार्मूला आप लोग का इंपॉर्टेंट है। Tan square tan theta into sec two theta equal to tan two theta minus tan theta, और ये भी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो चलिए इस तरीके, और ये दोनों तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ये दोनों आप लोग भूलिएगा भी नहीं, भूल के भी। और आप लोग का जो ये मैं अभी जो बता रही हूँ आप लोग को समेशन ऑफ ट्रिगोनोमेट्री सीरीज जो आप लोग का टॉपिक है ना उसी पे है, तो आप लोग C plus I S rule याद रखिएगा। अगर कोई भी क्वेश्चन आप लोग से फंसेगा नहीं बन रहा होगा तो आप लोग इस मेथड को एक बार याद कर लीजिएगा और आप लोग का क्वेश्चन बन जाएगा। बहुत ही आसान मेथड है, आप सभी को पता होगा C plus I S method क्या है। तो बस आप लोग दिमाग में चलाते रहिएगा, अच्छा एक मेथड ये भी है जिससे हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए इस प्रकार से मैं आप लोग को बहुत कुछ बता दी, अभी बहुत कुछ बताना बाकी भी है, तो चलिए देखते हैं क्या क्या बताना है। देखिए ये हम लोग का एक फार्मूला है समेशन ऑफ साइन सीरीज और समेशन ऑफ कॉस सीरीज। देखिए मैं आप लोग को मॉडल पेपर में क्वेश्चन जब करवा रही थी ना तब मेरे से एक गलती हो गया था, बता दी थी कि इसे एक का जीरो होता है साइन का सम और एक का वन होता है। तो नहीं, ऐसा नहीं है, पता नहीं मैं क्यों बोल गई, क्या सोच रही थी दिमाग में, गलती हो गया था। फिर मैं आप लोगों को बताई थी कमेंट सेक्शन में। देखिए दोनों का समेशन जो होता है ना हम लोग का जीरो के बराबर ही होता है। ओके, तो बहुत सारे स्टूडेंट को कन्फ्यूजन भी हुआ था, तो फिर मैं देखी थी क्वेश्चन, उसके बाद मुझे पता चला था जा मैं तो कुछ और बोल दी, तो आप लोग थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा। देखिए ये हम लोग का साइन ऑफ इसका सम जो होता है वो जीरो के बराबर होता है। मॉडल पेपर में भी क्वेश्चन था, तो आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। और कॉस जो होता है ये आप लोग को सॉल्व करने की क्या जरूरत है, ये तो आप लोग को याद होना चाहिए, इसका जीरो होता है। और ये दोनों फार्मूला आप लोग याद रखिए, बहुत ही काम आने वाला है। एस इक्वल टू मतलब summation of sine series sine of n beta by two और sine of alpha plus n minus one by two into beta divide by sine of beta by two, और कॉस का है sine n beta by two into cos of alpha plus n minus one divide by two into beta और sine of beta by two. तो ये दोनों फार्मूला आप लोग याद रखिए। अब मैं आप लोगों का जो बुक है, जो जिस बुक को आप लोग फॉलो करते हैं, कौन सा बुक फॉलो करते हैं, यही बुक फॉलो करते हैं ना आप लोग, हायर ट्रिगोनोमेट्री का लालजी प्रसाद का बुक जो है, यही मैक्सिमम स्टूडेंट फॉलो करते हैं। तो देखिए मैं आप लोग को इससे इससे कुछ बताने वाली हूँ।
जस्ट वेट, देखिए इसमें आप लोगों का क्या है, डिमोइवर्स थ्योरम, ये मैं आप लोग को बता दी। डिमोइवर्स थ्योरम का इंपॉर्टेंट डिडक्शन था वो भी मैं बताई हूँ। लॉगरिथमिक ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर जो आप लोगों को मैं log of alpha plus iota beta equal to one by two log of alpha square plus beta square plus i tan inverse beta upon alpha जो फार्मूला बताई थी वो इसी का था। हाइपरबोलिक फंक्शन का मैं बहुत सारा इंपॉर्टेंट फार्मूला बताई हूँ। आप लोग करना क्या है, वीडियो खत्म हो जाने के बाद हाइपरबोलिक फंक्शन का जितना ही फार्मूला मैं बताई हूँ सभी के सभी फार्मूला आप लोग को याद करना है, सभी का जनरल वैल्यू और उसका इनवर्स का जो फार्मूला था वो भी। ग्रिगोरी सीरीज भी मैं बताई हूँ। ग्रिगोरी सीरीज में क्या बताई हूँ मैं आप लोग को याद आ रहा है, टेन थीटा इक्वल टू क्या था, टेन इनवर्स एक्स था ना, x minus x cube upon three plus x to the power five plus five plus फिर माइनस आ रहा था x to the power seven by seven, ऐसे करके जो ग्रिगोरी सीरीज था इसका हम लोग का n pi minus pi by four से लेके n pi plus pi by four तक लाई करता है और एक्स जो होता है वो हम लोग का माइनस वन से लेके वन तक होता है। इस टाइप से ग्रिगोरी सीरीज में कुछ Macqueen three, Macquin series, Rutherford series जो भी था मैं सब कुछ बताई हूँ। समेशन ऑफ ट्रिगोनोमेट्री सीरीज का साइन, साइन सीरीज का समेशन बताई, कॉस सीरीज का बताई, और भी कुछ इंपॉर्टेंट था, कॉट थीटा था, कॉसेक थीटा था, cot theta by two minus cot theta करके जो फॉर्मूला था वो सभी बताई। एक्सपेंशन ऑफ ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन भी बताई, साइन वो sine n theta cos n theta का ये तो मैं सबसे शुरू में ही बता दी थी, आप लोगों को याद आ रहा होगा। यही है हमें हम लोग का। और जो भी आप लोगों के टॉपिक है सभी टॉपिक से मैं आप लोगों को बताई हूँ। ओके, कुछ बुक में देख लेते हैं हम लोग, लगभग मैं आप लोगों को सभी कुछ बता दी हुई हूँ। ओके, तो देखते हैं क्या क्या बताना है। बुक से लगभग मैं सभी जो भी जितने भी कंसेप्ट थे ना, मैं इस नोट्स में, ये जो एक कितने पेज का नोट्स था, ये था, ये था और ये था, और भी कुछ रहा होगा। ओके, तो ये जो भी था मैं आप सभी को सब कुछ बता दी हूँ। मैं कुछ दूसरे नोट से भी आप लोगों को बता देती हूँ अगर कुछ होगा तो। देखिए, या फिर रहने दीजिए, वो मैं कुछ और क्या पलट दी थी, सॉरी। तो रहने दीजिए, यही काफ़ी है आप लोगों के लिए। मुझे नहीं लगता है अभी तक कोई कंसेप्ट छूटा होगा। अगर कोई कंसेप्ट छूट गया है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि आप लोगों का जो सिलेबस है ना, मैं अभी आप लोगों को सिलेबस दिखाती हूँ, जस्ट वेट। तो देखिए हम लोग का ये जो सिलेबस का बुक है, जिस सिलेबस से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसमें देखिए क्या क्या आप लोग, हम लोग मैथ ऑनर्स पे चर्चा कर रहे हैं ना, देखिए क्या क्या है, जस्ट वेट मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को। मैथ ऑनर्स, देखिए यही हम लोग का सिलेबस है। ट्रिगोनोमेट्री में डिमोइवर्स थ्योरम के बारे में मैं बहुत कुछ बताई, कॉम्प्लेक्स आर्गुमेंट वही जो लॉगरिथमिक कॉम्प्लेक्स बताई थी वो भी मैं बताई, हाइपरबोलिक फंक्शन भी बताई, ग्रिगोरी सीरीज भी बताई और समेशन ऑफ ट्रिगोनोमेट्रिक सीरीज भी बताई। बस इतने ही टॉपिक से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। मैं अभी जो बताई हूँ आप लोग अच्छे से दो बार देख लीजिए, जितना भी फार्मूला है अच्छे से याद कर लीजिए, उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे से याद कर लीजिए। ओके, इस प्रकार मैं आप लोगों को ट्रिगोनोमेट्री के सभी कंसेप्ट को बता दी हूँ। तो चलिए मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करती हूँ। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, क्या मैं आप लोगों को सभी कंसेप्ट बताई, हाइपरबोलिक का जितना भी फार्मूला था सब कुछ बताई हूँ। कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और नेक्स्ट वीडियो आप लोग किस चीज़ का चाहते हैं मुझे बताइए। अगर मेरे पास टाइम रहा तो मैं आगे का भी रिवीजन वीडियो डालूंगी, लेकिन मैं आज अभी तक तीन वीडियो डाल दी हुई हूँ और मैं पूरे तरीके से थक गई हुई हूँ, तो मुझे नहीं लगता आगे का कोई वीडियो बना पाऊंगी। लेकिन फिर भी अगर आप लोग बोलिएगा, बहुत सारा कमेंट आएगा तो आप लोगों के बात से मुझे मोटिवेशन मिले तो मैं बना दूँ। तो चलिए, thanks for watching my video and thanks for coming SUPRIYA EDUCATION HUB। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और कल के एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट।